इजरायली सैनिकों ने गुरुवार को राहत खाना लेने पहुँचे गाजा के लोगों पर फायरिंग कर दी। न्यूज एजेंसी के मुताबिक इस दौरान 112 फिलिस्तीनी मारे गए, 760 लोग घायल हुए हैं। इजरायली सेना ने कहा कि सैनिकों ने भीड़ पर इसलिए फायरिंग की क्योंकि उन्हें लोगों से खतरा महसूस हुआ। एक चश्मदीद ने न्यूज एजेंसी को बताया कि अल नाबुलसी शहर में राहत सामग्री से भरा एक ट्रक पहुँचा था। लोगों ने इसे घेरना शुरू कर दिया और ट्रक के पास ही इजरायली सेना के टैंक और सैनिक खड़े थे। लोग उनकी तरफ भी बढ़ने लगे। इतने में सैनिकों ने फायरिंग शुरू कर दी और भगदड़ मच गई। वहीं सेना ने कहा कि अभी लोगों ने जरूरत का सामान लूटना शुरू कर दिया। वो हमारी तरफ बढ़ रहे थे और हमें लगा वो लोग खतरनाक हो सकते हैं, इसलिए फायरिंग की गई। 7 अक्टूबर 2023 को शुरू हुई इजराइल हमास जंग में अब तक 24 अस्पताल और 123 एंबुलेंस तबाह हो चुकी हैं। कोई गाड़ी नहीं होने के कारण घायलों और शवों को गधा गाड़ी से अस्पताल ले जाया गया। इसके अलावा जिस ट्रक में राहत सामग्री पहुँची थी उसमें भी शवों और घायलों को अस्पताल पहुँचाया गया है। साथ ही आपको बता दें कि जंग में अब तक तीस हजार से ज्यादा फिलिस्तीनी मारे जा चुके हैं और इजराइल का कहना है कि हमास आतंकी जरूरत का सामान गाजा के लोगों तक पहुँचने नहीं दे रहा। वो खाना चुरा रहे हैं और जरूरत का सामान लेने पहुँचे लोगों से मारपीट करने के बाद आतंकी ये सामान लेकर भाग रहे हैं। इजरायली सेना ने इसका एक वीडियो भी जारी किया। इसमें हमास आतंकी राहत सामग्री चोरी करते दिखे। सेना ने वीडियो के साथ लिखा कि गाजा के लोगों की जरूरतों से ज्यादा जरूरी आतंकवादियों की जरूरतें हैं।